स्वास्त विभाग वर्जिला प्रसासन के संग्तु प्रयास से जनपद में लगतार वैश्विक ममारी कुरोना वाइरस संक्रमतों की संख्या में कमी आ रही है इसी क्रम में सोमवार को जनपद में केवल तीन संक्रमित मिले वहीं जन्पद में एक्टिव केसिस की संख्या केवल 124 रह गई है ऐसे में स्वास्त विभाग लगतार आम जर्मानस से वैक्सिनेशन कराने की अपील कर रहा है इस समन्द में स्वास्त से बात करते हुए एडिसनल सीमों डॉक्टर निरेज पांडे ने बताया आज की तारिक में हमारे यहां कुल 124 एक्टिव केसिस है केसिं की संख्या लगातार कम होती जा रही है और हम उमिद करते हैं कि दो से तीन दिनों में यह बहुत कम हो जाएगी सब आज गुले में कितने केस पाए गाए गाए आज कुल तीन नए केस पाए गाए सब क्या रखता है कि लोग COVID-199 का अलपादम की तब जाके इस पर कंट्रूल हो पाया है यह वाइरस का साइकिल होता है आता है लोगों को इंफेक्ट करता है लोगों ने इस बार बहुत सांसीलता का परिशे दिया समझदारी का परिशे दिया है जगा जगा हम लोगों ने देखा कि COVID-199 का पालन किया जा रहा है लोगडाउन का इसमें बहुत प्रभाव पड़ा है और आफकोर्स वेक्सिनेशन का भी प्रभाव प्रभाव जैसे कि मीडिया में खबरें आ रही है कि 6-8 वीक के अंदर थर्ड वेव की संभावना बन रही है तो मेरा लोगों से यही अपील है कि इस समय एक मातर काम जो हम कर सकते हैं वो यह है कि अपने आपको टीका करत करा ले टीका करन से ही